Hello Friends, Welcome to Online Engineering आज मैं उन सभी स्टूदेंट्स के लिए good news लेके आया हूँ जो किसी ना किसी exam की त्यारी कर रहा होगा चाहे आप gate की त्यारी कर रहे हो चाहे आप engineering civil services की त्यारी कर रहे हो चाहे RRB, JAE की त्यारी कर रहे हो आप किसी भी state JAE की त्यारी कर रहे हैं तो उनके लिए मैं एक special series यहाँ पर start करने जा रहा हूँ जिसमें हम बात करेंगे आपने कुछ important codal provision की अगर यहाँ पर बात की जाएं आपके civil engineering के important codal की तो यहाँ पर आपके पास कम से कम 3-4 important code study करने होते है जिसमें हम सबसे पहले study करते हैं अपने RCC के अंधर की pre-test concrete की वहाँ पे भी हम अपने code की study करते हैं तीसरा code रहता है आपके पास कुछ environmental engineering की कुछ important points होते हैं जो आप code की मदद से जिनको learn करते हैं उसी तरह से highway engineering के कुछ important code रहता है और आज की date में जो मैंने देखा गया है कि different exam में अगर मैंने पिछले दो साल की analysis की है तो वहाँ पर earthquake से भी questions पूछा जाने लगया तो जो earthquake का codal provision है उसको भी हम यहां मद्धे नजर रखते हुए इसको भी cover करने की कोशिश करेंगे यहां पर जो मैं सबसे पहले cover करूँगा वो रहेगा आपके पास priestess concrete का important codal provision जिसमें हम बात करेंगे आपके IS 1343-1980 के मताबित यहीं कि आपके 1980 में जो पहला revision हुआ था और उसका जब second revision आया यहीं कि जो आज की date में हम study कर रहे हैं IS 1343-192012 अगर हम बात करते हैं आपके priestess concrete के codal provision की तो इंडिया में यह जो सबसे पहले print out किया था तो किस नहीं किया था आपके BIS ने किया था और कब किया था 1960 में किया था clear है तो इसकी मैंने proper details आपके लेके आएंगे और यह जो series आपकी start होगी यह आपकी 4 माई से start होगी और इस series की जो आपकी classes रहेगी ओटेली शाम 7 बजे रहेगी अगर आप students का response बहुत अच्छा रहा तो यह जो codal provision की जो हमने series start की है इसको मैं continuously start करूँगा यह मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि जो अगर हम pre-test concrete के important codal provision की बात करते हैं तो आपकी exam के अंदर यहां से कम से कम 2-3 direct questions पूछे जाते हैं तो आप ऐसा मत कीजिएगा कि जो भी इसका codal provision है उसको skip मत कीजिएगा इसको अच्छा से analyze कीजिएगा क्योंकि 4 माई से हम इसकी series start कर रहे है तो अब मिलते हैं आपको daily शाम 7 बचे जहाँ पे हम अपने कुछ important codal prison की study करेंगे तो ओके गाईज